बेगे बाद आप सभी का सौगत है और लगतार बिहार की सियासत में जो हलचल हो रही उसमर लगतार अपडेट दे रहे हैं आपको और इस वक्त की बरी खबर भी आपको बता रहे हैं कुछी दिर में NDA बिधाईकों की बैठक होगी एस वक्त की बरी खबर और इस बैठक में बीजेपी नडडा, जितरामांजे और चिराग पासमान भी मौजूद होगे जीहां तो कहा जा सकता है कि तमाम दल की नीटा इस बैठक में मौजूद होगे और सबसी बड़ी बात ये है कि नेतिश कुमार ने इस्तिफा दे दिया है कुछी देर बाद शपत गरहन भी होग एस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लेंगे तो बहराल बिहार के सियासत में एक और बड़ा सत्ता परिवर्तन हो चुका है हलां कि सत्ता परिवर्तन हुआ है लेकिन मुख्या मंतरी नितीश कुमारी है अभी भी सियासत की धूरी, अभी भी सियासत का केंदर बिंदू, सेंटर पॉइंट जो है, वो नितीश कुमार ही बने हुए हैं बिलकुल और यह सीधे तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि जो राजधानी पटना में सियासी तपिस बढ़ी हुई है, एक तरफ आप देख सकते हैं, सर्द का मौसम है और सबसे बड़ी बात यह है, कि देखिये जैसा कि हमारे सह्यूगी रवी जिक्र भी कर रहे थे, कुछ भी हो जाए, मुख्य मंतरी तो नितेश कुमार ही होगे देखिये 2020 में तीसरे नंबर की पार्टी बनी ती जैडियू उसके बाब जूब भी, यह तैहर अभी चाहे आरजडियू के साथ जाए या बीजेपी के साथ, मुख्य मंतरी नितेश कुमार होगे लेकिन एक बात जो कई जा रही थी, कि इस बार हो सकता है लालू परसाद यादा कोई बड़ा खेला करें, तो वो खेला अभी तक तो नजर नहीं आया है कोशिश उनकी यही थी कि शायद जेडियू के विदायकों को तोड़ लिया जाए, हम पार्टी को मना लिया जाए कि उनके साथ आ जाए यह कोई भी संभावना जो बड़ा फेर बदल, कोई बड़ा टर्निंग पॉइट साबित हो सकती थी, अभी तक तो नजर नहीं आया अभी तक जो स्क्रिप्ट बीजेपी और जेडियू ने मिलकर लिखी थी, उसी स्क्रिप्ट पे हमें दिनबर आज तक राजनितिक जो घटना करम है वो देखने को मिल रहे है इस्तिफा होगा, फिर दोबारा समर्थन दिया जाएगा बीजेपी की तरफ से, राजयपाल के पास जाएंगे, शापत ग्रैंड समारो होगा यानि कह सकते हैं कि विपक्ष की तरफ से एक बार फिर कोई चारा नहीं है, नितीश कुमार ने जो खेला-खेला है, उसके चारों तरफ ही इस वक्त बिहार के सियासत खूमती भी नजर आ रही है बिल्कुल और नितीश कुमार के बारे में कहा ही जाता है, वो कब क्या फैसला ले ले, कब कौन सा कदम उठा ले, कोई नहीं समझ सकता, कोई नहीं भाब सकता जी हाँ, लगतार आप यह अठकले लगाई जा रही थी, और नितीश कुमार बहुत ही सोच समझ कर आज इस्तिफादिया और आज ही वो शपत लेंगे, ऐसा पहले भी हो चुका है और नितीश कुमार नहीं चाहते हैं कि जो दूसरी पार्टी उसे कोई मौका मिले